हेलो एवरीबन, आपको अपने चैनल नॉन टेक, टेक वी सेशन भाई में आपका स्वागत है, मैं सतनाय न्याद हूँ, आपको प्रीबियस यर में पूछे के क्वेश्चन हिस्ट्री और पॉलिटी के कुछ डिसकस करने जा रहा हूँ, जिसमें पहला क्वेश्चन कुछ इस दूसरे क्वेश्चन के हम बात करें, कि 9 पासाड काल के लोगों द्वारा पाला गया प्रथम पसु क्या था, तो यह था भेड, देखी, 15,000 इसा पूरु में, 15,000 इसा पूरु के सम्तिंग में, पहला जानवर कुट्ता पाला गया था, ठीक है, और जो हमारा 11,000 इसा पूर हडपा काली निस्थल खोजा गया था, तो इसका अंसर है, ए नमबर हडपा, हडपा की बात करें, तो यह सन 1921 में, सन 1921 में, किसके द्वारा खोजा गया था, दयाराम साहनी जी के नितत्त्य में, इसे खोजा गया था, देखी, इसमें तीन क्वेश्चन बन गया, कि सबसे पहला इस्थल कौन सा था, तो हडपा था, किसके द्वारा खोजा गया था, तो दयाराम साहनी जी के द्वारा खोजा गया था, कब खोजा गया था, 1921 में, खोजा गया था, नेक्ट कुश्चन है, हडपा की सब्विता निम्लिकित में से संबंदित है, तो वो किसे संबंद हड़पा संस्कृति की मुद्राओं एबं पक्की मिट्टी की कलकृतियों में किस पसू का चित्र नहीं दिखाई देता है तो वो किस चिच का है गाय का जो है कि हमें नहीं दिखाई देता है देखें क्या था कि हड़पा संस्कृति में एक मुहर मिला था जिसमें त्रिमुखी योगी चित्रित थे जिसके दाहनी और हाथी और बाग थे और बाई और क्या था बाई और गेंड़ा और भैसा थे सिंगासन के जो नीचे थे यहां पर दो हिरन खड़े हैं तो इस संस्कृति में जो है आपको गाय और घोड़े की कहीं पर भी बात नहीं की गई है ठीक है मोहन जो दोड़ों से जो प्राप्त एक मोहर मिली थी उसमें तीन मुखवाला एक पुरुस ध्यान की मुद्र में बैठा हुए थे उसके सिर पर जो थे तीन सिंग थे उसके सिर पर क्या थे तीन सिंग थे उसकी बाई और एक गेंड़ा और भैसा था तथा दाई और हाथी एवं व्याग्र थे और जो एक क्या कहते है हिस्टरी की लेख़क थे जो मार्शाल वो इसे क्या बता है आर्ध स्यूउ क्या बता हैं आध सीव नेक्ष्ट कोश्चन है हमारा निम लिखित में से किस विद्वान ने सरप्रथम हडपा सभ्यता के उस्वेसों को खोजा था तो किन ने खोजा था एक कनिंगाम अलेक जेंडर कनिंगाम ने 1853 इस्वी तसा 1873 इस्वी में हडपा का सरवेच्छड पर पुरानी में कि खोज किये थे नेक्स्ट है मोहन जोडाडु कहां इस्थित था तो मुहन जोड़डु जो इस्थित है आपका वह पंजाब के सिंध पूर्न्त में आया करता था पहले सिंध प्रांत जो पाकिस्तान में वहाँ पर्थाは तो इसका शहींज़ अंसार है भी यहां पर हैं सिंद में लपकाना जीले में सिनार ये भी पूछ देता है और शीद किसamingam हमारा हड़पा कालीन सब्वेता का विसाल कोठार कहां मिला कोठार मिन्स जहां पर अनाज का संग्रह किया जाता है तो वह कहां पर था तो वह आपका था मोहन जो दाड़ों में तो इसका एंसर सही हो जाएगा नेक्ट कोश्चन है हमारा हड़पा कालीन लोगों को किस की जानकारी नहीं थी तो उस टाइम लोहे के बारे में कोई जानकारी नहीं थी लोहे के बारे में कोई जानकारी नहीं थी वहाँ पर देखिए हड़पा कालीन में क्या मिला था हमको गे हूँ जाओ ये सब चीजों के के बारे में हमको जानकारी मिल चुकी थी अब हम पॉलिटी के कोस्चन में इंटर करेंगे अब हम पॉलिटी सेक्षन में बात करते हैं पहला कोस्चन है हमारा कुछ 11 दिसंबर 1946 को किसे समिधान सभा का इस्थाई अध्यच चुना गया था तो देखे जो समिधान सभा की जब बैठक हुई तो पहली बैठक जब हुई तो 9 दिसंबर वो 1946 का दिन था इसमें सचिदा नंसिनहा सचिदा नंसिनहा को क्या बनाया गया था आश्थाई सभा का अध् के रूप में चुना गया तो इसका सही अंसर है बी नंबर नेक्ट कोश्चन है हमारा गड़तंत्र क्या होता है तो गड़तंत्र जैसा हो है तो इसका सही अंसर है राज जहां पर अध्याच वंसा नुगत रूप से ना हो मतलब जहां पर चुनाओ जो हो मतलब कोई भी अध्य यह अगर चुना जाता है तो वो निर्वाचन के थुरू हो ना कि किसी वंस का परंपरागत चलता आ रहा हो जैसे ब्रिटेन में वंसानुगत रूप से चलता है और अपने इंडिया में क्या है गड़तन तरह राज्य है यहां पर चुनाओं के द्वारा राश्पति को चुना कर hopping ने स्विक्रिट करता है इसमिन की बात करें गीट जंगड मन को भारत के राष्टगान के रूप में किस वर्ष स्विक्रित किया गया था तो यह पहली बार कब गा गया गया था तो यह गाया गया था कि 17 दिसंब उनिस सो ग्यारा को यह गाया गया था कहां पर कलकत्ता दिवेशन में इसकी समय अवधी कितनी होती है 52 सेकंड की होती है जिसे संचिप्त रूप में 20 सेकंड के अंदर गाया जाता है दिन यह आपको यह क्लियर हो गया होगा कि जनगर मन को 24 जनवरी 1950 जनवरी 1950 तो इसका सभी अंसर हैC नेक्ट कोस्टन है मारा इन में से कौन जुलाई 1946 में गठिस संव्धान सभ़ के सधस नहीं थे तो देखे महात्मा गांधी इसके सदस नहीं थे इस वारत की समभान सभ श्वा के आश्थाई सभापाती कहूं थे घ्राफिटिंग कमेटी मुत सब कोれた और उन के साथ साथ अन्य लोग भी थे निम लिखित में से कौन भारत की समिधार निर्मात्री सवा में समयधानिक सलाकार थे बियन राव डी एंसर इसका सही है आपको अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो आप अपनी दोस्तों के साथ सेर करिए इसी टाइप से मैं प्रिवियस येर में जो पूछे गए कोश्चन है इस्पेसली रेलवे में जो पूछे गए हैं उसको मैं कभर करने वाला हूँ ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट सेक्षन बाई मैं इसे लाऊंगा तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन को दवा लिजे जिससे कि आपको पलपल की अपडेट मिलती रहे थैंक्स फॉर वाचिंग इस वीडियो